नमस्कार दोस्तों, आजकल आपने न्यूज़ में एक शब्द सुना होगा, हूती। आखिरकार ये हूती है कौन और अचानक चर्चा में क्यों है? हूतियों का उदय 1980 के दशक में यमन में हुआ। यह यमन के उत्तरी क्षेत्र में शिया मुसलमानों का सबसे बड़ा आदिवासी संगठन है। हूती उत्तरी यमन में सुन्नी इस्लाम की सलाफी विचारधारा के विस्तार के विरोध में है। 2011 से पहले जब यमन में सुन्नी नेता अब्दुल्ला सालेह की सरकार थी, तब शियाओं के दमन की कई घटनाएं सामने आई। ऐसे में शियाओं में सुन्नी समुदाय के तानाशाह नेता के खिलाफ गुस्सा भड़क उठा। रिपोर्ट के मुताबिक 2000 के दशक में विद्रोही सेना बनने के बाद हूतियों ने 2004 से 2010 तक सालेह की सेना से छह बार युद्ध किया। साल 2011 में अरब देशों, सऊदी अरब, यूएई, बहरीन और अन्य के हस्तक्षेप के बाद यह युद्ध शांत हुआ। तानाशाह सालेह को देश की जनता के प्रदर्शनों के चलते पद छोड़ना पड़ा। इस दौरान अब्द रब्बू मसूद हादी यमन के नए राष्ट्रपति बने, लेकिन देश में जिहादी आतंकियों के बढ़ते हमले, अलगाववादी आंदोलन, भ्रष्टाचार, बेरोजगारी समस्या बना रहा। आखिरकार हूतियों ने हादी को भी सत्ता से बेदखल कर दिया और राजधानी सना को अपने कब्जे में ले लिया। अब नेक्स्ट सवाल आता है कि सऊदी अरब और यूएई क्यों घबराए हुए हैं? तो शिया समुदाय में आने वाले हूतियों की यमन में इसी बढ़ती ताकत से सुन्नी बहुल सऊदी अरब और यूएई में घबराहट बढ़ गई। उन्होंने अमेरिका और ब्रिटेन की मदद से हूतियों के खिलाफ हवाई और ज़मीनी हमले करने शुरू कर दिए और सत्ता से बेदखल हुए हादी का समर्थन किया। अगला सवाल सामने आता है कि क्या भारतीयों को भी निशाना बनाया है? तो हाँ, 2 जनवरी को यूएई के रवाबी नाम के मालवाहक जहाज़ को हूती विद्रोहियों ने अपने कब्जे में ले लिया था। इस पर सवार 11 लोगों को बंधक बना लिया गया। इनमें से सात भारतीय हैं। भारत ने इस घटना पर गहरी चिंता व्यक्त करते हुए संयुक्त राष्ट्र से मदद की गुहार लगाई है। सो I hope आपको ह्यूतियों का ये टॉपिक समझ आया होगा। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।